हेलो एवरीवन, मैं वंदना आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Indian foodie foodie पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी रेसिपी जो कि बहुत ही जल्दी झटपट से बनकर के तैयार हो जाती है। बहुत ही कम चीज़ों में ये चीज़ बनती है, लेकिन खाने में लगती है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी। ये हैं हमारे चॉकलेटी स्विस रोल। तो चलिए इनको बनाना हम शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर 5 बिस्किट के पैकेट लिए हैं। ये 50 ग्राम के बिस्किट के पैकेट हैं, यानी कि टोटल हम 250 ग्राम बिस्किट ले रहे हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। अब हम इनको ओपन कर लेंगे। ये देखिए बिस्किट हमने सारे निकाल लिए हैं। अब हम इनको तोड़ लेंगे और इनको तोड़ करके इनका हम पाउडर तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने बिस्किट को ले लिया है। अब हम इनका पाउडर तैयार करेंगे। ये देखिए पाउडर हमारा तैयार हो चुका है। अब इस पाउडर को हम एक छन्नी की मदद से इस तरीके से बॉल लेंगे और एक छन्नी की मदद से हम इसको छान लेंगे। जिसे हम आटा वगैरह छानते हैं उसी छन्नी से हमें इसको छानना है। इस तरीके से छान लेंगे। इस तरीके से छानने से जो इसके बड़े टुकड़े वगैरह होंगे वो निकाल लेंगे और वापस हम इसको ग्राइंडिंग जार में डाल करके पीस लेंगे। ये देखिए इस तरीके से टुकड़े जो निकले हैं। ये देखिए पूरा पाउडर हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम बनाएंगे चॉकलेट सिरप। उसके लिए हमने यहाँ पर 4-5 चॉकलेट ली हैं। इनको हम इस तरीके से ओपन कर लेंगे। ये देखिए सारी चॉकलेट्स को हमने निकाल करके इस तरीके छोटा छोटा तोड़ लिया है। अब हम इनको डबल बॉयलर की मेथड से इनको अब हम मेल्ट करेंगे। चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में लगभग 1-1.5 गिलास पानी रख दिया है। वो अच्छे से बॉयल हो रहा है। अब एक छोटे से भगोने में हमने ये चॉकलेट को निकाल लिया है। इसमें हमें पानी वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है और इस तरीके से हम इसके ऊपर रख करके अच्छे से चलाते रहेंगे। बहुत ही जल्दी ये मेल्ट हो जाता है। ये देखिए सारी चॉकलेट बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब ये जो हमने चॉकलेट बनाया है पेस्ट, वो उसको हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से। अब ये जो भगोने में थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ है, अब हम इसमें डाल देंगे 1/4 कप, केवल 1/4 कप दूध और इसको अच्छे से हम निकाल लेंगे इस तरीके से चलाते हुए। इस तरीके से आप चॉकलेट को मेल्ट करके भी डाल सकते हैं, या फिर ये प्रोसेस अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो इस तरीके का मार्केट में सिरप मिलता है चॉकलेट का, ये बहुत ही अच्छा होता है। इसको भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। हम इसमें दोनों ही चीज़ें ऐड करेंगे। अब ये जो सिरप लिया है इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। जैसा आपको डार्क कलर पसंद हो उसी के अकॉर्डिंग आप इसमें सिरप या चॉकलेट मिक्स करिए।
अब इस मिक्सचर में हम डाल देंगे इसमें हमने 1 ही टेबल स्पून शुगर ऐड किया है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो इसमें थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं, लेकिन बिस्किट जो होता है वो ऑलरेडी बहुत मीठा होता है। उसके अलावा हमने इसमें चॉकलेट भी ऐड की है, इसलिए हमने केवल 1 टेबल स्पून यहाँ पर शुगर ऐड की है। अब ये जो हमने मिल्क लिया था इसको बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डालेंगे और हम इसका डो तैयार करेंगे इस तरीके से। ये देखिए हमारा बिल्कुल रोटी के जैसा हमने डो यहाँ पर तैयार कर लिया है। इस तरीके से इतना सॉफ्ट हमारा डो बना है। यहाँ पर हमने जो चॉकलेट सिरप लिया था उसके 3 पैकेट हमने इस्तेमाल किए हैं। ये डार्क वाला चॉकलेट है हमारा। जब तक डो हमारा रेस्ट कर रहा है तब तक हम उसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने लिया है यहाँ पर 250 ग्राम मावा। अब हम इसको थोड़ा सा कढ़ाई में डाल करके फ्राई कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। मावे को हम अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि इसमें जो गुठलियाँ वगैरह हैं वो सारी फूट जाएं और ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये देखिए लगातार चलाते हुए लगभग 2 से 3 मिनट के लिए हमने मावे को इस तरीके से फ्राई कर लिया है। ये अच्छे से मेल्ट हो चुका है, इसमें एक भी गुठली वगैरह नहीं है। अब हम इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। ये देखिए मावा हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे वनीला एसेंस, जिससे हमारे स्विस रोल में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे 1 टेबल स्पून भर करके ये पाउडर शुगर। और इन सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसी स्टेज पर आपको इसको टेस्ट करके देख लेना है। अगर आपको कम मीठा लगे तो इसमें थोड़ी सी चीनी और ऐड कर लीजिए। हम भी इसमें 1 चम्मच चीनी और ऐड कर रहे हैं और इसको इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये लीजिए हमारी स्टफिंग तैयार हो चुकी है। अब हम अपने स्विस रोल तैयार करने के लिए एक एल्यूमिनियम फाइल ले रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ पे पॉलीथीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम अपना डो अच्छे से इस तरीके से सेट कर लेंगे। देखिए कितना सॉफ्ट हमारा डो तैयार हुआ है। अब इसमें से हम आधा डो ले लेंगे। ये देखिए अच्छे से हमने इस तरीके से इसको मिक्स किया तो कितने अच्छे से इसमें ऑयल निकल रहा है। इसमें हमने कोई भी ऑयल वगैरह नहीं डाला है। बिस्किट में काफ़ी मात्रा में ऑयल था, इसी से इतना अच्छा हमारा ये डो तैयार हो चुका है। अब हम इसको स्क्वायर शेप में बेल लेंगे। इस तरीके से इसको सेट कर लीजिए हाथों की मदद से।
अब इसके ऊपर हम एक पॉलीथीन रख लेंगे। आप चाहें तो एल्यूमिनियम फॉइल रख लीजिए और इसको हल्के हाथों से बेल लीजिए इस तरीके से। अगर हम ऐसे ही बेलेंगे तो ये बेलन में चिपक सकता है। स्क्वायर शेप में ही आपको बेलना है इसको। ये देखिए, इस तरीके से हमने रोटी से थोड़ा सा मोटा इसको बेल लिया है। अब इस तरीके से पॉलीथीन हटा देंगे। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा ये जो डो है इसको हमने बेल करके तैयार कर लिया है। अब इसके जो किनारे हैं इस साइड वाले, इनको हम कट करके इस तरीके से निकाल देंगे। ये देखिए, धीरे से काटिएगा, नीचे फाइल हमारी नहीं कटनी चाहिए। इसी तरीके से हम इधर से भी निकाल देंगे। अब जो हमने स्टफिंग बनाई थी उसको इस तरीके से चम्मच की मदद से लेंगे और इसके ऊपर हल्के हाथों से हम रख देंगे। थोड़ा थोड़ा हर तरफ रख दीजिए और धीरे से फैलाइए इसको। इस तरीके से चाकू की मदद से हर तरफ फैलाते जाएंगे हम। ये देखिए, हमने हर तरफ ये जो हमने मावा की स्टफिंग तैयार की उसको फिल कर लिया है, लेकिन इस साइड में हमने थोड़ा सा छोड़ा है और इधर भी थोड़ा सा छोड़ा है। इस तरीके से साइडों में नहीं निकालेंगे, नहीं तो ये बाहर निकल के आ जाएगा। अब हम फिर से थोड़ा सा पॉलीथीन इसके ऊपर रख लेंगे इस तरीके से और हल्का सा बेलन से हम इसको प्रेस कर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, बस हल्का सा, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए इसके ऊपर। ये देखिए, पूरी तरीके से अच्छे से मावा हमारा सेट हो गया है। अब इसको हटा देंगे हम। अब हम इसको रोल करेंगे। रोल करने के लिए इस तरीके से धीरे से हम एल्यूमिनियम फॉइल को उठाएंगे और उंगलियों की मदद से इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे हम, हल्का सा, और इसको निकाल लेंगे इस तरीके से। देखिए, फिर से प्रेस करेंगे और इसको निकालते चले जाएंगे। इसी तरीके से हम पूरा रोल अपना तैयार कर लेंगे। इसको हमने रोल कर लिया है। अब हम इसको दोबारा रैप कर देंगे और हम इसको फ्रिज में छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए अब, ताकि ये अच्छे से रोल हमारा सेट हो। आधा घंटा हो चुका है फ्रिज में रखे हुए। ये रोल हमारा बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसको ओपन करेंगे और इस तरीके से ये देखिए बहुत ही अच्छे से निकल रहा है रोल हमारा। वाह! अब इसको हम कट करेंगे। अब इसको थोड़ा सा आगे से हम कट कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, वाह, कितने अच्छे रोल हमारे बने हैं। इसी तरीके से हम सारे रोल कट कर लेंगे।
वाह, ये देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। कितने अच्छे लग रहे हैं हमारे स्विस रोल। मेरी ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। कमेंट करके मुझे बताइएगा कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। लाइक और शेयर करें मेरे वीडियोस को। मेरे चैनल indian foody foody को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर से दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। Thanks for watching.